नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel teaching exam overload में। दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता ही है कि अब आपकी बिहार शिक्षक भर्ती जो है उसके जो परीक्षा की तारीख है वह नज़दीक ही आती जा रही है। शायद परीक्षा की जो तिथि है 24 अगस्त से लेकर 30 अगस्त के बीच में ही परीक्षाएं होनी है और इसमें कोई देरी भी नहीं हो सकती। हमको लग रहा है कि 24 से शुरू ही हो सकती है। तो उसके अंतर्गत जो अदर स्टेट के बच्चे हैं, जो हमारे स्टेट के यूपी जैसे और छत्तीसगढ़ आदि के जो बच्चे हैं, उनके बीच में सबसे ज़्यादा बड़ी समस्या ये है कि बिहार से जो स्टेटिक जीके आता है उसको हम कैसे पढ़ें। तो बिहार से संबंधित जो स्टेटिक जीके आता है उसको कैसे पढ़ा जाए, तो उसके लिए आज हम आपको देखते हैं कि बिहार से रिलेटेड आपको दो चीज़ें आएंगी। बिहार से रिलेटेड क्या क्या आएंगी, एक बिहार करंट अफेयर्स आएगी जिसकी क्लास सुबह हमने डाल दी है और लगातार डालते रहेंगे। दूसरी क्या आएगी, स्टेटिक जीके आएगा। बिहार से रिलेटेड स्टेटिक जीके जो है, मतलब बिहार का इतिहास, बिहार का भूगोल। तो इसकी क्लास आज से हम शुरू करते हैं। तो बिना किसी देरी के हम अपने सेशन को शुरू करते हैं तथा इसको शुरू करने से पहले हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर इसमें पहला बिंदु है कि बिहार एक विहंगावलोकन, मतलब बिहार के हम एक दृष्टि में थोड़ा सा परिचय, सामान्य परिचय लेते हैं। तो इसमें बिहार का नाम बिहार है। स्थापना दिवस कब है? 22 मार्च को। बिहार की स्थापना दिवस या बिहार दिवस कब है? 22 मार्च को। राजधानी क्या है बिहार की? पटना है। उच्च न्यायालय देखते हैं। उच्च न्यायालय जो पटना बना, पटना में है, उसकी स्थापना कब हुई थी? 1 दिसंबर 1913 को। तथा उसकी कार्यकारिणी जो मतलब मतलब कार्य कब शुरू हुआ? 3 फरवरी 1916 को। तो इसमें इम्पॉर्टेंट क्या है कि पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 1 दिसंबर 1913 को हुई थी और उद्घाटन जो मतलब कार्य शुरू हुआ उसका 3 फरवरी 1916 को। जनसंख्या की दृष्टि से या तीसरा है, जनसंख्या की दृष्टि से किस स्थान पे है? तीसरे स्थान पे है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से या बारहवें स्थान पे। इसको आप ध्यान रखिएगा कि क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार पूछा जाएगा कि क्षेत्रफल की दृष्टि में भारत में बिहार किस स्थान पे है, तो वह बारहवें पे है। और अगर स्टेट प्लस यूटी मतलब राज्य और केंद्र शासित दोनों मिला लिया जाए तो यह तेरहवां स्थान पे आ जाता है। इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब इसकी बिहार की जलवायु देखते हैं। बिहार की जलवायु सामान्य वर्षा जो होती है 1205 मिलीमीटर होती है और वर्ष 2019 में ग्यारह ग्यारह सौ चौरानवे दशमलव सात मिलीमीटर हुई थी, लेकिन जो करंट डेटा है वो 1205 मिलीमीटर है। औसत वर्षा दिवस बावन दशमलव पाँच दिन प्रतिवर्ष, मतलब एक वर्ष में लगभग बावन दशमलव पाँच दिन वर्षा होती है। तो औसत वर्षा दिवस कित, कितना है बिहार का? बावन दशमलव पाँच दिन प्रतिवर्ष। जलवायु कैसी है? जलवायु मानसूनी है। सर्वाधिक वर्षा किशनगंज में होती है। किशनगंज चूँकि सबसे पूर्वी जिला है, किशनगंज एकदम पश्चिम बंगाल से सटा हुआ है, तो उस साइड से जो पवनें आती हैं उस साइड से वर्षा अधिक होती है बंगाल की खाड़ी से, इस कारण से उधर सबसे अधिक वर्षा होती है। तो सबसे पूर्वी जिला भी किशनगंज है, इसको आप ध्यान रखिएगा। न्यूनतम वर्षा कहाँ होती है? अरवल में होती है। न्यूनतम वर्षा अरवल में होती है, इसको आप ध्यान रखिएगा। सर्वाधिक औसत आर्द्रता, सर्वाधिक औसत आर्द्रता सुपौल में है।
अब चलिए भौगोलिक परिदृश्य देख लेते हैं, अक्षांशीय विस्तार देख लेते हैं। अक्षांशीय विस्तार इसका देखते हैं बिहार का। 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकंड से 27 डिग्री 31 मिनट 15 सेकंड उत्तरी अक्षांश है इसका विस्तार, मतलब अक्षांशीय विस्तार इसका कितना है? 24 डिग्री 20 मिनट और 15 सेकंड से 27 डिग्री 31 मिनट और 15 सेकंड। और देशांतरी विस्तार देख लेते हैं, देशांतरी विस्तार कितना है? तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट 50 सेकंड से लेकर अठासी डिग्री 17 मिनट 40 सेकंड और पूर्वी देशांतर, क्योंकि भारत पूर्वी देश पूर्वी में है ना, भारत पूर्वी गोलार्ध में है, तो देशांतर जो है वो पूर्वी पड़ता है और अक्षांश कौन सा पड़ता है? अक्षांश पड़ता है उत्तरी, तो अक्षांश जो होगा हमेशा उत्तरी लिखा जाएगा और देशांतर हमें हमेशा पूर्वी, चाहे वो जिस भी राज्य के बारे में हम देखेंगे, इसको ध्यान रखिएगा। क्षेत्रफल देखते हैं, बिहार का क्षेत्रफल कितना है? चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। बिहार का क्षेत्रफल कितना है? चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। लंबाई देखते हैं इसकी, जो उत्तर से दक्षिण लंबाई है कितनी है? 345 किलोमीटर है। उत्तर से दक्षिण कितनी है? 345 किलोमीटर। और पूरब से पश्चिम कितनी है? चार सौ तिरालीस, और सॉरी सॉरी जो इसकी लंबाई मतलब उत्तर से दक्षिण है वह 345 किलोमीटर है। उत्तर से दक्षिण 345 किलोमीटर है। और चूँकि यह चौड़ा ज़्यादा है, लंबा कम है, और पूरब से पश्चिम इसकी चौड़ाई कितनी है? चार सौ तिरासी किलोमीटर। इसको आप ध्यान रखिएगा, उत्तर से दक्षिण है 345 किलोमीटर और पूरब से पश्चिम चार सौ तिरासी किलोमीटर है। शहरी क्षेत्रफल इसका देख लेते हैं, एक हज़ार पंचानवे दशमलव चार नौ वर्ग किलोमीटर। शहरी क्षेत्रफल कितना है? एक हज़ार पंचानवे दशमलव चार नौ। और आप चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ से अगर इसको घटा देंगे तो गांव का क्षेत्रफल आ जाएगा। तो इसको एक डाटा आप याद कर लीजिए, शहरी क्षेत्रफल वाला एक हज़ार पंचानवे दशमलव चार नौ वर्ग किलोमीटर। भारत के कुल क्षेत्रफल का हिस्सा देख लेते हैं। भारत के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव आठ छः है। तो जो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ भारत की जो एरिया है, भारत का क्षेत्रफल है, उसका ये दो दशमलव आठ छः है। चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ से आप भाग करेंगे तो दो दशमलव आठ छः प्रतिशत इसका उत्तर आएगा। इसको आप ध्यान रखिएगा। समुद्र तल से ऊंचाई, समुद्र तल से बिहार की ऊंचाई कितनी है? एक सौ तिहत्तर फीट। इसको आप ध्यान रखिएगा, समुद्र तल से बिहार की ऊंचाई एक सौ तिहत्तर फीट है। चलिए अब अगला बिंदु देखते हैं, राजकीय प्रतीक देख लेते हैं। अब राजकीय प्रतीक, राजकीय वृक्ष क्या है? बिहार का पीपल है। राजकीय पुष्प गेंदा है। राजकीय पशु बैल है, लेकिन 2013 से पहले क्या था? रीछ था, इसका ध्यान रखिएगा। राजकीय पशु बैल है लेकिन 2013 से पूर्व रीछ था। राजकीय पक्षी गौरैया है, लेकिन पहले क्या थी? नीलकंठ थी। राजकीय भाषा हिंदी है। सेकंड भाषा अगर पूछा जाएगा, सेकंड भाषा क्या है? उर्दू है। सेकंड भाषा उर्दू है उन्नीस सौ चौरासी से। अगर थर्ड भाषा पूछेगा तो वह मैथिली है, ध्यान रखिएगा। थर्ड भाषा कौन सी है? वह मैथिली है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अगला बिंदु है कि राजकीय मछली क्या है। राजकीय मछली कौन सी है? मांगूर है, देशी मांगूर जिसे कहते हैं, राजकीय मछली है। राजकीय चिन्ह बोधि वृक्ष है। बोधि वृक्ष में गौतम बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया था बोधि वृक्ष के नीचे ना, इसलिए इसका राजकीय वृक्ष क्या है? बोधि वृक्ष है। जनसंख्या देख लेते हैं अब। जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या कितनी है?
दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन। इसकी कुल जनसंख्या कितनी है? दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन व्यक्ति। देश की कुल जनसंख्या का ये कितना है? आठ दशमलव साठ परसेंट, तो आठ दशमलव छः शून्य। अब देख लीजिएगा भारत की क्षेत्रफल का यह कितना था? दो दशमलव आठ छः प्रतिशत। और भारत के क्षेत्रफल का यह कितनी है? आठ दशमलव सात छः जीरो। इससे ही आपको पता चल रहा है कि जनसंख्या घनत्व कितना है, जो कि सर्वाधिक है। जनसंख्या घनत्व कितना है? ग्यारह सौ छः वर्ग किलोमीटर। बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु है जनसंख्या घनत्व। अनुसूचित जाति कितनी परसेंट है? पंद्रह दशमलव नौ परसेंट। एक लाख सॉरी सोलह लाख छप्पन हज़ार, एक मिनट, हाँ, तो अनुसूचित जाति कितनी है? एक करोड़ पैंसठ लाख सड़सठ हज़ार तीन सौ पच्चीस। अनुसूचित जाति कितनी है? एक करोड़ पैंसठ लाख सड़सठ हज़ार तीन सौ पच्चीस, पंद्रह दशमलव नौ परसेंट बिहार की जनसंख्या का। साक्षरता दर देख लेते हैं, इकसठ दशमलव आठ शून्य है। पुरुष साक्षरता दर देख लेते हैं, इकहत्तर दशमलव दो है और महिला इक्यावन दशमलव पाँच है। तो साक्षरता दर कितनी है? इकसठ दशमलव आठ शून्य परसेंट, जिसमें पुरुष साक्षरता कितनी है? इकहत्तर दशमलव दो परसेंट तथा महिला साक्षरता इक्यावन दशमलव पाँच परसेंट। दस की वृद्धि दर कितनी हुई है? पच्चीस दशमलव चार दो प्रतिशत। अनुसूचित जनजाति कितनी परसेंट है? वन पॉइंट थ्री परसेंट, इसको ध्यान रखिएगा। लिंगानुपात नौ सौ अठारह है, लिंगानुपात कितना है? नौ सौ अठारह है। शिशु लिंगानुपात नौ सौ पैंतीस है, इसको ध्यान रखिएगा, लिंगानुपात नौ सौ अठारह है। एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगर कितने हैं? एक लाख से अधिक जनसंख्या वाले नगर छब्बीस हैं, इसको ध्यान रखिएगा। और सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ है? पटना में, इसको भी ध्यान रखिएगा। जन्म दर कितना है? तीस दशमलव नौ प्रति हज़ार। जन्म दर कितनी है? तीस दशमलव नौ प्रति हज़ार। मृत्यु दर कितनी है? सात दशमलव नौ प्रति हज़ार। जन्म दर तीस दशमलव नौ प्रति हज़ार, मृत्यु दर सात दशमलव नौ प्रति हज़ार। मातृत्व मृत्यु दर कितनी है? तीन सौ इकतीस प्रति एक लाख जीवित शिशु पर, तीन सौ इकतीस प्रति एक लाख जीवित शिशु पर। अब चलिए कुछ और जानकारी लिखते हैं जनगणना के बारे में। सर्वाधिक जनसंख्या कहाँ है? मैंने आपको बताया ही है, पटना में है। सबसे कम कहाँ है? शेखपुरा में। सर्वाधिक जनसंख्या पटना में, न्यूनतम जनसंख्या शेखपुरा में। सर्वाधिक अनुसूचित जाति गया में है, सर्वाधिक अनुसूचित जाति गया में है। न्यूनतम अनुसूचित जाति किशनगंज में है, जो सबसे पूर्वी जिला है, इसको ध्यान रखिएगा। सर्वाधिक जनसंख्या पटना में, न्यूनतम शेखपुरा में। सर्वाधिक जनजाति अनुसूचित एससी गया में है, तीस प्रतिशत लगभग। और न्यूनतम एससी जाति है कहाँ? किशनगंज में, छः दशमलव सात प्रतिशत। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व कहाँ है? शिवहर में। सब सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जो है शिवहर में है, अठारह सौ अस्सी, मतलब एक किलोमीटर में अठारह सौ अस्सी लोग रहते हैं। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व कहाँ है? कैमूर में, मतलब कैमूर में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व है, सर्वाधिक शिवहर में। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता, सर्वाधिक महिला साक्षरता और सर्वाधिक साक्षरता रोहतास में, इसको ध्यान रखिए आप, तीनों रोहतास में है। न्यूनतम पुरुष साक्षरता पूर्णिया में है और न्यूनतम महिला साक्षरता शहर में है। पुरुष महिला वाले में तो बराबर है, लेकिन न्यूनतम साक्षरता दर पूर्णिया है, न्यूनतम महिला साक्षरता दर सहरसा है, इसको ध्यान रखिए। न्यूनतम दस की वृद्धि गोपालगंज में, न्यूनतम दस की वृद्धि गोपालगंज में और सर्वाधिक दशक की वृद्धि जो हुई है, एक दशक में जो वृद्धि होती है पुरुषों में या मतलब व्यक्तियों में, वह मधेपुरा में है। सर्वाधिक लिंगानुपात गोपालगंज में, इसको ध्यान रखिए, ये इंपॉर्टेंट बिंदु। सर्वाधिक लिंगानुपात गोपालगंज में है, एक हज़ार महिलाओं पे एक हज़ार इक्कीस पुरुष हैं, इसको ध्यान रखिएगा। न्यूनतम लिंगानुपात मुंगेर में है, मतलब एक हज़ार पुरुषों में आठ सौ छिहत्तर ही महिलाएँ हैं, इसको ध्यान रखिए। इसको मैं फिर से बता देता हूँ ये डाटा।
सर्वाधिक जनसंख्या पटना, न्यूनतम जनसंख्या शेखपुरा में। सर्वाधिक एससी गया में है तीस दशमलव चार परसेंट, न्यूनतम एससी है कहाँ? किशनगंज में थे छः दशमलव सात प्रतिशत। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व शिवहर में है अठारह सौ अस्सी और न्यूनतम कैमूर में है चार सौ अट्ठासी। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता रोहतास में, न्यूनतम पुरुष साक्षरता पूर्णिया में। सर्वाधिक महिला साक्षरता रोहतास में और न्यूनतम महिला साक्षरता सहरसा में। सर्वाधिक दस की वृद्धि मधेपुरा, सर्व न्यूनतम दस की वृद्धि गोपालगंज में। ये डाटा अब इंपॉर्टेंट है। सर्वाधिक लिंगानुपात गोपालगंज में, न्यूनतम लिंगानुपात मुंगेर में। सर्वाधिक नगरीकरण पटना में तिरालीस दशमलव एक प्रतिशत, न्यूनतम नगरीकरण समस्तीपुर में। सर्वाधिक एसटी जाति देख लेते हैं कहाँ है? पश्चिमी चंपारण में है। सबसे जो उत्तरी क्षेत्र है उसमें पश्चिमी चंपारण छः दशमलव तीन पाँच सर्वाधिक एसटी जाति पश्चिमी चंपारण में है, न्यूनतम एसटी जाति शिवहर में। इसको ध्यान किया, जनजाति जो होती हैं पश्चिमी चंपारण में सर्वाधिक है, न्यूनतम शिवहर में है। प्रशासनिक परिदेश देख लेते हैं। कुल जिले अड़तीस हैं। सबसे बड़ा जिला कौन सा है? पश्चिमी चंपारण। क्षेत्रफल के अनुसार और जनसंख्या के अनुसार पटना है। सर्वा सबसे बड़ा जिला क्षेत्रफल के अनुसार पश्चिमी चंपारण है और क्षेत्रफल के अनुसार पटना है। सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल के अनुसार शिवहर है और शेखपुरा जनसंख्या के अनुसार, इसको ध्यान रखिएगा, जनसंख्या के अनुसार शेखपुरा है। प्रमंडल कितने हैं? नौ हैं। प्रमंडल नौ है। पटना, मगध, सारण, तिरहुत, दरभंगा, कोसी, पूर्णिया, मुंगेर, भागलपुर। एक बार फिर से इसको पढ़िए, पढ़ेंगे जितना उतना ही याद होगा। प्रमंडल कितने हैं? नौ हैं। पटना, मगध, सारण, तिरहुत, दरभंगा, कोसी, पूर्णिया, मुंगेर और भागलपुर। अनुमंडल एक सौ एक है। सामुदायिक विकास खंड पाँच चौंतीस है। राजस्व गांव कितने हैं? पैंतालीस हज़ार एक सौ तीन, इसको ध्यान रखिएगा। कुल जिले अड़तीस है। सबसे बड़ा जिला कौन सा है? पश्चिमी चंपारण और जनसंख्या के अनुसार पटना सबसे छोटा जिला, क्षेत्रफल के अनुसार शिवहर और जनसंख्या के अनुसार शेखपुरा। प्रमंडल नौ है। पटना, मगध, सारण, तिरहुत, दरभंगा, कोसी, पूर्णिया, मुंगेर, भागलपुर। अनुमंडल एक सौ एक, सामुदायिक विकास खंड पाँच चौंतीस, राजस्व गाँव चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार एक सौ तीन। पुलिस जिले कितने हैं? चौवालीस हैं, जिसमें सिविल चालीस हैं और रेलवे चार। इसको ध्यान रखिएगा, पुलिस जिले चौवालीस हैं, जिसमें चालीस हैं सिविल और चार जो हैं रेलवे के हैं। सीमाएं देखते हैं। बिहार की उत्तर की ओर जो सीमा लगती है नेपाल से लगती है और सात जिले लगते हैं नेपाल से, इसको ध्यान रखिएगा। बिहार की उत्तर की ओर नेपाल लगती है, नेपाल से सीमा लगती है और सीमावर्ती जिले सात हैं जो हैं सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, पूर्वी चंपारण तथा पश्चिमी चंपारण। क्या है? सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया, किशनगंज, पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण। पश्चिम की ओर उत्तर प्रदेश लगता है। उत्तर प्रदेश आठ जिलों से साझा करता है, रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, सारण, सिवान, गोपालगंज, पश्चिमी चंपारण। उत्तर प्रदेश वाला ध्यान रखिएगा, रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, सारण, सिवान, गोपालगंज और पश्चिमी चंपारण। पूर्व की ओर से बंगाल, कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज। कितने सीमावर्ती जिले हैं? तीन हैं। झारखंड दक्षिण की ओर से साझा करता है सीमा और आठ जिले हैं, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर, कटिहार। इसको ध्यान रखिएगा।
सिंचाई देख लेते हैं। सिंचाई सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गंगा है। कुल सिंचित क्षेत्र कितना है? जो बिहार का हंड्रेड परसेंट सिंचित क्षेत्र मतलब है कुल कृषि योग्य क्षेत्र का सत्तावन परसेंट क्षेत्र जो है वह सिंचित है। मतलब मान लीजिए कृषि क्षेत्र जो है वह सौ परसेंट है तो उसका सत्तावन परसेंट सिंचित है। सबसे बड़ी सिंचाई परियोजना गंडक है और पहली पूछ लेगा अगर फर्स्ट सिंचाई परियोजना अगर पूछा तो क्या हो जाएगा? सोन हो जाएगा, सोन परियोजना, इसको ध्यान रखिएगा। और सबसे बड़ी परियोजना गंडक है। कुल सिंचाई में भाग प्रतिशत में देख लेते हैं कि सर्वाधिक सिंचाई किस साधन से होती है, तो नलकूप से तिरसठ दशमलव नौ परसेंट होती है और सबसे कम पाँच दशमलव पाँच तालाब से होती है। यह प्रश्न बन सकता है कि नलकूप से बिहार में कितनी सिंचाई होती है, तिरसठ दशमलव नौ परसेंट, और सब न्यूनतम न्यूनतम सिंचाई किससे होती है, तो तालाब व अन्य से पाँच दशमलव पाँच परसेंट। लोकसभा देख लेते हैं। लोकसभा के बारे में, लोकसत्ता में लोकसभा के बारे में पहले देखते हैं। कुल सीटें कितनी है? चालीस हैं और अनुसूचित जाति हेतु आरक्षित सीट, सीट, सीटें छः हैं। गोपालगंज, हाजीपुर, समस्तीपुर, जमुई, गया, सासाराम। इसको ध्यान रखिएगा कि लोकसभा में सीटें चालीस हैं और अनुसूचित जाति अर्थात एस के लिए छः सीटें आरक्षित हैं जो हैं गोपालगंज, हाजीपुर, समस्तीपुर, जमुई, गया और सासाराम। गोपालगंज, हाजीपुर, समस्तीपुर, जमुई, गया, सासाराम। राज्यसभा में कुल सीटें सोलह हैं। राज्यसभा में कुल सीटें कितनी हैं? सोलह हैं। और जिला परिषद कितने हैं? अड़तीस हैं। पंचायत समिति पाँच चौंतीस और ग्राम पंचायत कितनी है? चौरासी छः है। नगर निगम कितने हैं? जितने यूपी में नगर निगम है उतने ही हैं, अठारह हैं, जो कि हैं पटना, गया, आरा, मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, मुंगेर, कटिहार, बिहार शरीफ, भागलपुर, बेगूसराय, दरभंगा, छपरा, मोतिहारी, बेतिया, मधुबनी, समस्तीपुर, सासाराम और सहरसा। राज्य विधायिका आप देख लेते हैं। राज्य विधायिका में विधानसभा में कितनी सीटें हैं? दो सौ तिरालीस हैं। राज उसमें कितनी सीट थी लोकसभा में? लोकसभा में चालीस सीट थी, इसको ध्यान रखिएगा। लोकसभा में चालीस सीट थी और विधानसभा में कितनी सीट हैं? दो सौ तिरालीस। अनुसूचित जाति के लिए तो आरक्षित कितनी है? अड़तीस हैं, इसको ध्यान रखिएगा। एस सी के लिए आरक्षित सीटें अड़तीस हैं और जनजाति के लिए दो हैं, इसको ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु है कि विधानसभा में एस टी के लिए आरक्षित सीटें दो हैं, जो कि है कट, कटोरिया और मनिहारी, कटोरिया और मनिहारी। विधान परिषद में कितनी सीटें हैं? पचहत्तर हैं, इसको ध्यान रखिएगा, विधान परिषद में पचहत्तर सीटें हैं। कुछ महत्वपूर्ण तथ्य अब देख लेते हैं। प्रथम बिहार विधानसभा का विघटन कब हुआ? इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को। बिहार के नामकरण का कारण क्या है? बौद्ध विहारों की अधिकता। विहार क्या होते थे? जहाँ बौद्ध लोग वर्षावास में अपना जीवन व्यतीत करते थे। चूँकि वो आठ महीने तो लगातार घूमते रहते थे, विचरण करते रहते, बौद्ध धर्म का मतलब बहुत दूर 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 तक ले जाते थे, बौद्ध धर्म का प्रचलन करते थे। लेकिन जब वर्षावास होता था तो वो विहारों में ही व्यतीत करते थे। और चूँकि गौतम बुद्ध यहीं से संबंधित थे, इसी ज़िले से संबंधित थे और बिहारों की संख्या यहाँ अधिक थी, इसलिए इसका नाम बिहार पड़ गया। और बिहार की ज्यामितीय आकृति अगर पूछेगा तो आयताकार है। बिहार से झारखंड अलग कब हुआ? पंद्रह नवंबर 2000 को, और छियालीस परसेंट भूभाग उस समय झारखंड ले लिया था, इसको ध्यान रखिएगा। बिहार से झारखंड पृथक कब हुआ? पंद्रह नवंबर 2000 को।
परीक्षा दृष्टि से कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य देख लेते हैं। बिहार नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? सात सौ उनतीस किलोमीटर। बिहार नेपाल अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई कितनी है? सात सौ उनतीस किलोमीटर। बिहार में राष्ट्रीय राजमार्गों की लंबाई देख लेते हैं, उनसठ सौ सैंतालीस दशमलव आठ चार, पाँच हज़ार नौ सौ सैंतालीस किलोमीटर और चौरासी मीटर, इसको ध्यान रखिएगा। बंगाल से अलग कर बिहार और उड़ीसा का गठन कब हुआ? बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को, और इसी दिन बिहार दिवस मनाया जाता है, इसको ध्यान रखिएगा। बिहार से मतलब बिहार को, बिहार और उड़ीसा को बंगाल से बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को अलग कर दिया गया था। और संयुक्त बिहार और उड़ीसा राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन थे? श्री सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा, इसको ध्यान रखिएगा। संयुक्त बिहार एवं उड़ीसा राज्य के प्रथम राज्यपाल श्री सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा थे। बिहार विधान परिषद काउंसिल का भवन कब बना? उन्नीस सौ बीस में। बिहार विधानसभा परिषद काउंसिल का भवन उन्नीस सौ बीस में बना। श्री कृष्ण सिन्हा के नेतृत्व में प्रथम सरकार गठित हुई थी। तो प्रथम सरकार जो गठित हुई थी श्री कृष्ण सरकार, श्री कृष्ण सिन्हा के नेतृत्व में हुई थी, जो बीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को हुई थी। और विधान मंडल का वो प्रथम अधिवेशन जब हुआ था बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था। इसको ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट बिंदु है कि श्री कृष्ण सिन्हा के नेतृत्व में प्रथम सरकार गठित हुई थी बीस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को, और विधानमंडल का प्रथम अधिवेशन बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था। और बिहार विधानसभा का पहला जो विघटन हुआ था वह इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था, इसको ध्यान रखिएगा। अब बिहार का प्रशासनिक मानचित्र देख लेते हैं। बिहार का प्रशासनिक मानचित्र चलिए देखते हैं। पश्चिमी चंपारण के बारे में देख लेते हैं। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला क्या है? पश्चिमी चंपारण है। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला जिला कौन सा है? पश्चिमी चंपारण है। गोपालगंज के बारे में देख लीजिए। गोपालगंज सर्वाधिक लिंगानुपात इसमें है और सबसे कम दस की वृद्धि यहीं हुई है। सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ है? गोपालगंज में है। और देखते हैं पटना में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। पटना जो है सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। सबसे बड़ा शहर भी है, मेट्रोपोलियन मतलब सबसे बड़ा महानगर भी है, इसको ध्यान रखिएगा। कैमूर न्यूनतम जनसंख्या या जनघनत्व वाला जिला, न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला चार सौ अट्ठासी है। सर्वाधिक महिला साक्षरता कहाँ है? रोहतास में, इसको मैंने आपको बताई है। शेखपुरा न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? शेखपुरा। और सर्वाधिक कौन सा है? पटना है। पटना ये देखिए। न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? मुंगेर है, इसको आप ध्यान रखिएगा। न्यूनतम लिंगानुपात वाला मुंगेर है। और पूर्णिया जो है न्यूनतम साक्षरता जिला और न्यूनतम पुरुष साक्षरता, न्यूनतम साक्षरता जिला भी पूरे पूर्णिया है और न्यूनतम पुरुष साक्षरता भी पूर्णिया है, इसको ध्यान रखिएगा। और शिवहर जो है सबसे कम क्षेत्रफल वाला जिला है और सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला भी है। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि मधेपुरा में हुई थी। चलिए इसको मैंने ऊपर बताया ही दिया है। बिहार का इतिहास देखते हैं। बिहार के इतिहास और संस्कृति। प्रागैतिहासिक कालीन में बिहार के जो नामों का वर्णन किया गया था, मुंगेर थे, नालंदा थे और वाल्मीकि नगर जो वर्तमान पश्चिमी चंपारण नाम से जाना जाता है। पूरा पूर्व पाषाण काल में अगर पूछेगा तो बिहार किन नामों का उल्लेख मिला है? मुंगेर का, नालंदा का और वाल्मीकि नगर जो आज पश्चिमी चंपारण जहाँ है। नौ पाषाण काल में, नौ पाषाण काल में चिरांद को जो चिरांद नाम लिया गया था उल्लेख मिलता है, जो सारण है आज। तारडी नाम का उल्लेख मिलता है जो आज गया है। चेचर नाम का उल्लेख मिलता है जो आज वैशाली है। मनेर का पटना है जो, और सेनुआर जो आज रोहतास है। तो नौ पाषाण काल में चिरांद जो सारण है, तारडी जो वर्तमान में गया है, चेचर जो वर्तमान में वैशाली है, मनेर जो वर्तमान पटना है और सेनुआर जो वर्तमान में रोहतास है।
ताम्र प्रसाद युग में देख लेते हैं। ताम्रप्रसाद युग में चिरांद का उल्लेख मिला है, चेचर का मिला जो वर्तमान वैशाली है, शेनुवार का मिला है, मांझिक मिला है, मनेर का मिला है, तारडीह मिला है, सोनपुर मिला है। तारडीह कौन सा है? गया है। चिरांद क्या था? चिरांद सारण था शायद, चिरांद सारण था। और चेचर, चेचर वैशाली मैंने आपको बताया, मनेर पटना ही है, शेनुवार रोहतास है। अगला बिंदु चलिए देखते हैं। छठी शताब्दी में बिहार में स्थित महाजनपद अंग नाम, अंग महाजनपद उस समय माना जाता था, जिसका प्रथम उल्लेख कहाँ मिला है? अथर्ववेद में। राजधानी क्या थी अंग की? मालिनी थी या फिर चंपा और चेनप्पो थी। वर्तमान स्थिति कहाँ है? आधुनिक भागलपुर व मुंगेर में। वर्तमान स्थिति कहाँ है? भागलपुर व मुंगेर के बीच में। वज्जी संघ के बारे में देख लेते हैं। वज्जी संघ, राजधानी वज्जी संघ की वैशाली थी जो आधुनिक बसाड़ में है। वज्जी संघ की राजधानी क्या थी? वैशाली या आधुनिक बसाड़ में। संस्थापक कौन थे? नमेदिष्ट थे या नाभानिदिष्ट थे? संस्थापक नाभानिदिष्ट या नमेनिष्ट थे। आठ जनों का यह संघ था। वज्जी संघ था, लिच्छवी कुल का, ज्ञात्रिक कुल का, विदेह, उग्र, भोग, कुरु और इक्ष्वाकु, आठ जनों का संघ था वज्जी संघ, इसको ध्यान रखिएगा। मगध अब देखते हैं। मगध महाजनपद जो उस समय था, जो आज के बिहार में ही पड़ता था वो। प्रथम उल्लेख कहाँ है? अथर्ववेद में। संस्थापक कौन था? बृहद्रथ था। मगध संस्थापक, मगध राज का संस्थापक बृहद्रथ था। प्रारंभिक राजधानी गिरिव्रज या राजगीर थी और बाद में पाटलिपुत्र जो वर्तमान में पटना नाम से जानी जाती है। परीक्षक दृष्टि से देखते हैं। पैसरा मुंगेर से पूरा पाषाणकालीन एस्चुअरी संस्कृति से संबंधित उपकरण और फूस की झोपड़ियाँ मिली हैं। प्रश्न यही बन सकता है कि पूरा पाषाणकालीन फूस की झोपड़ियाँ कहाँ से मिली हैं? पैसरा नामक स्थान से, जो वर्तमान मुंगेर है। दूसरा प्रश्न ये बन सकता है कि प्रारंभिक पाषाण काल की कुल्हाड़ी कहाँ से प्राप्त हुई है? तो जेठियान से, जो वर्तमान नालंदा में है, तो इसको ध्यान रखिएगा। अगला बिंदु देखते हैं हर्यक वंश। हर्यक वंश के बारे में जानते हैं। बिंबिसार, हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? बिंबिसार था, जो पाँच सौ चौवालीस से चार सौ बानवे ईस्वी तक शासन किया। इसका वैवाहिक संबंध देख लेते हैं। कौशल की राजकुमारी महाकोशला से शादी की, जो प्रसेनजीत की बहन थी। वैशाली की राजकुमारी चेलना, जो चेटक की पुत्री से शादी की। मद्रकुल की राजधानी क्षेमा से शादी की, इसने छेना, क्षेमा से शादी की, जो मद्रकुल की राजकुमारी थी। वैशाली की राजकुमारी चेलना से शादी की, जो चेटक की पुत्री थी, और महाकोशला से शादी की, जो कौशल की राजकुमारी और कौशल के राजकुमार प्रसेनजीत की बहन थी। राजवैद्य जीवक थे, जो काश्यप संहिता की रचना इन्होंने की थी। ये दूसरे जीवक हैं, इसको ध्यान रखिएगा। बिंबिसार के राजवैद्य जीवक थे, जो कश्यप संहिता की रचना की थी, तथा इसकी उपाधि क्या थी? श्रेणी। बिंबिसार की उपाधि श्रेणी थी, इसको ध्यान रखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये कि बिंबिसार की उपाधि श्रेणी थी। बिंबिसार ने ही सेना में पहली बार हाथियों का प्रयोग किया था, इसको ध्यान रखिएगा। बिंबिसार ने ही पहली बार सेना में हाथियों का प्रयोग किया था। अंग नरेश ब्रह्मदत्त पर विजय प्राप्त की, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन सेना में पहली बार हाथी का प्रयोग किया था, ये इंपॉर्टेंट बिंदु है। इसके बाद इसका पुत्र अजात शत्रु आए, जो इसकी हत्या करके आया था सत्ता पे, जो चार सौ बानवे से चार सौ साठ ईस्वी तक शासन किया। यह चंपा का प्रांतपाल था पहले। बिहार प्रसेनजीत की पुत्री वाजिरा से इसने शादी की, प्रसेनजीत की पुत्री वाजिरा से शादी की। अन्य नाम क्या था? कुड़ीक था। बौद्ध धर्म का यह अनुयायी था। प्रथम बौद्ध संगीति इसी के काल में हुई थी। इसने वैशाली पर विजय प्राप्त की।
जो राजगृह में प्रथम बौद्ध संगति हुई थी चार सौ तिरासी ईस्वी में, इसी के समय में हुई थी। सोलह वर्षीय युद्ध इसने किया था। महाशिला कंटक व रथमूसल अस्त्र का प्रयोग किया था, इसको ध्यान रखिएगा। सोलह वर्षीय युद्ध में ही महाशिला कंटक व रथमूसल अस्त्र का यूज़ किया था। अजातशत्रु का कूटनीतिज्ञ कौन था? वत्सकार और सुनिध। मक्खली पुत्र गोसाल की इसने मृत्यु कर दी थी, इसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद इसका बेटा इसकी हत्या करके आया उदयन, जो चार सौ साठ से चार सौ चौवालीस ईस्वी पूर्व तक शासन किया। इसने पाटलिपुत्र की स्थापना की और उसी को राजधानी बनाया। तो प्रश्न यही बनता है कि पाटलिपुत्र जो वर्तमान पटना है उसकी स्थापना किसने की थी मगध काल में? तो वह उदयन था तथा उसी ने राजधानी बनाई थी। पुराना नाम पाटलिपुत्र का क्या था? कुसुमपुर था, इसको ध्यान रखिएगा। राज राजधानी इसने राजगीर से पाटलिपुत्र स्थानांतरण मैंने बता दिया। इसके बाद उत्तराधिकारी इसके हुए, इसके इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लास्ट इसका इंपॉर्टेंट है, हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? नागदशक था, इसको ध्यान रखिएगा। हर्यक वंश का अंतिम शासक नागदशक था, जिसकी शिशुनाग ने हत्या करके शिशुनाग वंश की स्थापना की थी, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखते हैं शिशुनाग की स्थापना मैंने बताया शिशुनाग ने की थी। राजधानी इसने पाटलिपुत्र से वैशाली में बसा लिया। नागदशक का अमात्य व काशी का राज्यपाल था, तो नागदशक का अमात्य व काशी का राज्यपाल था। अवंती वत्स कौशल और मगध पर विजय प्राप्त किया, विलय किया। इसके बाद कालाशोक आया। कालाशोक का अन्य नाम क्या था? काकवर्ण था। यह वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति हुई, जो वैशाली में द्वितीय बौद्ध संगति हुई थी तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। इसका ये, इस समय यही अध्यक्ष था, मतलब इसी के काल में, सॉरी इसी के काल में हुई। अंतिम शासक नंदीवर्धक या पंचमक था इस, इस वंश का। नंद वंश के बारे में जानते हैं। नंद वंश का संस्थापक महापद्मनंद था। इसकी उपाधि बहुत इंपॉर्टेंट है। महापद्मनंद की उपाधि देख लेते हैं। महामद, महापद्मपति, उग्रसेन, एकराट, भार्गव, सर्वछत्रांतक, अपरो परशुराम द्वितीय, परशुराम एवं कली का अंश। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या क्या है? इसमें इंपॉर्टेंट उग्रसेन है, एकराट है, सर्वछत्रांतक है, अपरो परशुराम है, द्वितीय परशुराम और कली का अंश है, इसको ध्यान रखिएगा। मंत्री इसका कल्पक था। विजय इसने इक्ष्वाकु, पांचाल, कौशल, कुरु, सुरसेन, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। कलिंग से जिन मूर्तियों को उठा लाया था इसने, इस विजय प्राप्त करके कलिंग से इन जिनकी मूर्तियों को उठा लाया था। कुल शासक इसमें नौ हुए। कुल शासक कितने हुए? नौ हुए, इसको ध्यान रखिएगा। तथा अंतिम शासक कौन था? घनानंद था। इसमें अंतिम शासक अब इंपॉर्टेंट है, घनानंद था। घनानंद भी इंपॉर्टेंट शासक था, तो इसलिए देख लेते हैं। अन्य नाम क्या था? अग्रमीज था, अग्रसेन था, जैनेन्द्र जैनेन्द्र मीज था। सेनापति इसका कौन था? भद्रशाल था, मंत्री शकटाल था और सिकंदर के समकालीन था, इसको ध्यान रखिएगा। और चंद्रगुप्त मौर्य ने इसकी हत्या करके मौर्य वंश की स्थापना की, इसको देखते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य का मंत्री चाणक्य था। इसका अन्य नाम क्या था? ये नाम बहुत पूछते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य के सेंड्रोकोट, एंड्रोकोट्स और सेंड्रोकोप्टस, इसको ध्यान रखिएगा।
इसकी मृत्यु कहाँ हुई थी? श्रवण गेल, श्रवण बेल गाँव जो कर्नाटक में है, संलेखना व्रत द्वारा। इसको ध्यान रखिएगा, संलेखना व्रत क्या होता है? मतलब अपनी इच्छा से ही भोजन आदि छोड़ देना और भोजन न करने की वजह से मृत्यु हो जाना संलेखना व्रत कहलाता है। और इसकी मृत्यु श्रवण बेलगांव में हुई थी। राजधानी इसकी पाटलिपुत्र थी, जिसका यूनानी नाम था पालीब्रोथा। यूनानी उस समय बहुत प्रचलित हो गई थी चंद्रगुप्त मौर्य की वजह से, क्योंकि सेल्यूकस निकेटर को इसने हराया था तो हेलिना से शादी भी कर ली थी, इसलिए यूनानी प्रचलित हो रही थी उस समय। तो पालीब्रोथा उस समय पाटलिपुत्र का नाम था, इसलिए ध्यान रखिएगा। चंद्रगुप्त सेल्यूकस युद्ध जो 305 ईस्वी पूर्व में हुआ था, चलिए देखते हैं। स्थान जो था सिंधु नदी के किनारे इसने लड़ा था। परिणाम क्या हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य की विजय हुई थी। सेल्यूकस की पुत्री हेलिना से विवाह हो गया था इसका। सेल्यूकस की पुत्री हेलिना से इसने विवाह कर लिया तथा अपने राजदूत सेल्यूकस ने मेगास्थनीज को भारत में छोड़ दिया था। सेल्यूकस के राजदूत जो था मेगास्थनीज, उसको भारत में ले छोड़ दिया गया था, जिसने इंडिका बुक की रचना की थी, इसको ध्यान रखिएगा। चंद्रगुप्त द्वारा सेल्यूकस से प्राप्त क्षेत्र, सेल्यूकस से चंद्रगुप्त ने चार क्षेत्र प्राप्त किए थे, काबुल, मकरान, कांधार, हेरात। इसको ध्यान रखिएगा, काबुल, मकरान, कांधार, हेरात। इसके बाद जो शासक बना बिंदुसार बना, जो दो सौ अट्ठानवे से दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व तक शासन किया। इसके पिता कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य थे, माता दुर्धरा थी। इसको ध्यान रखिएगा, पिता चंद्रगुप्त मौर्य थे, माता दुर्धरा थी। पत्नी कौन थी? धम्मा और सुभद्रांगी। सिजेरियन तकनीक से जन्म लेने वाला प्रथम शासक था। ध्यान रखिएगा, बिंदुसार जो था वह सिजेरियन तकनीक से जन्म लेने वाला प्रथम शासक था। मंत्री इसके चाणक्य थे और खल्लाटक भी था, इसको ध्यान रखिएगा। बिंदुसार के अन्य नाम देखते हैं कहाँ क्या थे। पुराण में इन्हें भद्रसार और बारिसार कहा गया। जैन ग्रंथ में सिंहसेन कहा गया। यूनानी लोग इनको अमित्र चेट्स और अमित्रोचेडीज कहते थे। चीनी बिंदुपाल कहते थे और संस्कृत में अमित्रघात इनको कहा गया है। जिसको ध्यान रखिएगा, बिंदुसार को संस्कृत में अमित्रघात कहा गया है। अशोक को देखते हैं, महान सम्राट अशोक को, जो दो सौ तिहत्तर ईस्वी से दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व तक शासन किए। पिता इनके बिंदुसार थे और माता सुभद्रांगी थी। इसको ध्यान रखिएगा, पिता कौन थे? बिंदुसार थे और माता सुभद्रांगी थी। पत्नी इसकी देवी पद्मावती और कारुवकी थी। पत्नी देवी पद्मावती कारुवकी और तिष्य रक्षिता थी। माता के अन्य नाम इनके क्या थे? सुभद्रांगी, धम्मा था। धम्मा पासदिका जो जनपद कल्याणी की थी। पुत्र जो थे जालोक थे, महेंद्र, तीवर और कुणाल। जालोक, महेंद्र, तीवर और कुणाल। पुत्री जो थी संगमित्रा, चारुमती। मंत्री कौन था? राधागुप्त था इस समय। अशोक के कहाँ क्या नाम थे इसको चलिए अब देखते हैं। अशोक के नाम कहाँ क्या थे। विष्णु पुराण में इन्हें अशोक वर्धन कहा गया है। मशकी अभिलेख में बुद्ध शाक्य कहा गया है। बबरू अभिलेख में मगधिराज कहा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रश्न यही बनता है कि अशोक ने स्वयं को मगधिराज कब कहा था? तो बबरू अभिलेख में कहा था। पीदस्सी राजा बराबर गुहा लेख में कहा है। रान्यो अशोक कंगनहली में कहा गया है। ये भी इंपॉर्टेंट है कि उसने कब अपने आप को देवनाम प्रियदर्शी कहा था, अर्थात देवता प्रिय कहाँ कहाँ कहा था? तो रिम्मन देवी में कहा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। निगलिया रूपनाथ और गिन्ना में भी कहा था, लेकिन प्रश्न रुम्मिन देवी से बनता है। महाराज कुमार पनगोररिया अभिलेख में कहा था। और अशोक, ये भी प्रश्न बनता है, अशोक ने स्वयं को अशोक कहाँ कहा था? तो मास्की और गुजरा अभिलेख और नेतुर और उडगेलोन में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। इसमें तीन इंपॉर्टेंट है, ये ये ये।
अशोक के अभिलेख देख लेते हैं। अशोक के अभिलेख जो थे टी फैंतलन ने खोजा था सत्रह सौ पचास ईस्वी में, और सबसे पहले पढ़ा किसने? अठारह सौ सैंतीस में जेम्स प्रिंसेप ने, इसको ध्यान रखिएगा। दिल्ली टोपरा अभिलेख पढ़ा था। अभिलेख का लेखक कौन था? चापड़ था। अशोक के अभिलेख का लेखक कौन था? चापड़ था। अशोक के अभिलेखों की लिपि है, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है इसको, चलिए। भाषा प्राकृत थी, इसको ध्यान रखिएगा। बिहार में स्थित अशोक के अभिलेख देखते हैं। बिहार में स्थित अशोक के अभिलेख लघु शिलालेख सासाराम में पाया गया है। स्तंभ लेख अब देख लेते हैं। लघु शिलालेख सासाराम में पाया गया है। स्तंभ लेख लौरिया नंदनगढ़ पश्चिमी चंपारण पाया गया है। लौरिया अरेराज पूर्वी चंपारण में और रामपुरवा जो पश्चिमी चंपारण में है। तो पश्चिमी और पूर्वी चंपारण में इनके स्तंभ लेख पाए गए हैं। लौरिया नंदनगढ़ पश्चिमी चंपारण में और रामपुरवा और लौरिया अरेराज पूर्वी चंपारण में। गुहा लेख देख लेते हैं। बराबर पहाड़ी जो गया में है वहाँ गुहा लेख पाया गया है, जिसकी खोजकर्ता किसने की थी? हैरिंगटन ने सत्रह सौ पचासी ईस्वी में। इसको ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, अशोक से रिलेटेड ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। गुहा लेख बराबर पहाड़ी गया में पाया गया, जिसकी खोजकर्ता हैरिंगटन ने सत्रह सौ पचासी में की थी। अशोककालीन विदेशी शासक देख लेते हैं। एंटियोकस था जिसका देशीरिया से आया था और उसका भारतीय नाम अंतियोक था, इसको ध्यान रखिएगा। टॉलमी फिलाडेल्फस था जो मिस्र से आया था और भारतीय नाम तुरमणे था। अगला बिंदु चलिए अब देखते हैं। अब देखते हैं अगला जो बिंदु है कि मौर्यकालीन प्रांत व राजधानी। क्या है अगला बिंदु? मौर्यकालीन राज्य व प्रांत, प्रांत व राजधानी। तो उत्तरापथ या उद्दीच जो प्रांत था उसकी राजधानी तक्षशिला थी। अवंती प्रांत की राजधानी क्या थी? उज्जैनी या महिष्मती। दक्षिणापथ प्रांत की जो जो राजधानी थी सुवर्णगिरी थी। प्राची की पाटलिपुत्र थी। कलिंग की तोसली थी, इसको ध्यान रखिएगा। उत्तरापथ की जो थी वह तक्षशिला, अवंती की महिष्मती या उज्जैनी, दक्षिणापथ की सुवर्णगिरी, प्राची की पाटलिपुत्र व कलिंग की तोसली थी। चलिए अब शुंग वंश के बारे में जानते हैं। संस्थापक कौन था? पुष्यमित्र शुंग था। दो अश्वमेध यज्ञ किए थे तथा उसके पुरोहित कौन थे? पतंजलि थे। ध्यान रखिएगा, पुष्यमित्र ये शुंग ने जो दो अश्वमेध यज्ञ किए थे उसके पुरोहित पतंजलि थे। धनदेव के अयोध्या अभिलेख से इनके बारे में पता चलता है। धनदेव के अयोध्या अभिलेख से उपाधि क्या थी? सेनानी, औदभिज और कोशालाधिपति। कुल शासक कितने हुए? दस हुए। अंतिम शासक कौन था? देवभूति था। राजधानी क्या थी इनकी? पाटलिपुत्र थी। इसके बाद कौन सा वंश आया? कर्ण वंश आया। देखते हैं, संस्थापक वासुदेव थे। अंतिम शुंग शासक देवभूत की हत्या करके इन्होंने अपनी स्थापना की थी वासुदेव ने। अंतिम शासक सुशर्मा था। ब्राह्मण वंश था, सॉरी अब ब्राह्मण वंश के बारे में यही था। कर्ण वंश जो था वह ब्राह्मण वंश था। इसके कुल शासक देखते हैं, वासुदेव संस्थापक थे, भूमि भूमिमित्र, नारायण और सुशर्मा अंतिम शासक थे, इसको ध्यान रखिएगा। परीक्षा की दृष्टि से इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। बिंदुसार के दरबार में रहने वाला जो आजीवक भविष्यवक्ता था पिंगलवत्स, वो उसने बताया था कि अशोक के सम्राट बनने की भविष्यवाणी बताया था। तो बिंदुसार के दरबार में रहने वाला आजीवक भविष्यवक्ता कौन था? पिंगलवत्स था। बिंदुसार द्वारा सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम से मांगी गई वस्तुएं क्या थी? अंगूरी, मदिरा, सूखी अंजीर व दार्शनिक मांगा था। चंद्रगुप्त के साथ स्वर्ण बेलगांव जाने वाले जैन आचार्य कौन थे? भद्रबाहु थे, इसको ध्यान रखिएगा। प्राचीन काल में सबसे बड़ी मंत्रिपरिषद किसकी थी? बिंदुसार की, इसको ध्यान रखिएगा। प्राचीन काल में सबसे बड़ी मंत्रिपरिषद बिंदुसार की थी। बिंदुसार के प्रमुख पुत्र सुसीम सबसे बड़ा और अशोक तिष्य सबसे छोटा था।
अगला बिंदु देखते हैं, पाल वंश युगीन बिहार। पाल वंश के समय बिहार कैसा था? इसके संस्थापक पाल वंश के गोपाल थे, जिन्होंने सात सौ पचास सात सौ सत्तर तक शासन किया, मगध राज पर अधिकार किया, उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की। ध्यान रखिएगा, गोपाल ने उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना की। उसके बाद शासक बने धर्मपाल, जो सात सौ सत्तर से आठ सौ दस तक शासन किया। उपाधि क्या थी इनकी? उत्तरापथ स्वामी थी उपाधि। विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की। ध्यान रखिएगा, जो आज वर्तमान बिहार के भागलपुर में है, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की विक्रमशिला की स्थापना की। सोमपुरी बिहार का निर्माण किया, सोमपुरी बिहार का बौद्ध बिहार का निर्माण किया। इसके बाद देवपाल आए, इनकी राजधानी क्या थी? मुंगेर थी। प्रतिहार शासक मिहिर भोज पर विजय प्राप्त की। नालंदा में जावा के शासक बालपुत्र देव द्वारा छात्रावास का निर्माण किया। तो देवपाल ने नालंदा में छात्रावास का निर्माण किया। उस समय नालंदा के प्रधानाचार्य कौन थे? आचार्य वीरदेव। मगध का उत्तर गुप्त वंश देख लेते हैं। राजधानी पाटलिपुत्र थी, संस्थापक कृष्णगुप्ता, अभिलेख अक्षर लेख में पता चलता है। सेन वंश देख लेते हैं, संस्थापक सामंत सेन थे। इसको ध्यान रखिएगा, इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट बिंदु ये नहीं है, इतने इंपॉर्टेंट नहीं थे। हालांकि सेन वंश थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसलिए देख लेते हैं इसको। संस्थापक सामंत वंश थे, सामंत सेन थे। सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था? विजय सेन था। कर्नाट वंशी नान्यदेव पर विजय प्राप्त की। वल्लाल से दान सागर व अद्भुत सागर नाम ग्रंथों की रचना की। ध्यान रखिएगा, सामंत सेन ने बल्लाल सेन दान सागर व अद्भुत सागर नाम ग्रंथों से रचना की। अंतिम शासक लक्ष्मण सेन था। यहाँ से इंपॉर्टेंट बिंदु बनता है कि दरबारी कवि जो था लक्ष्मण सेन का, उसने गीत गोविंद की रचयिता की थी, जयदेव था। मतलब गीत गोविंद के रचयिता जयदेव ही दरबारी कवि थे लक्ष्मण सेन के, इसको ध्यान रखिएगा। मिथिला का कर्नाट वंश देख लेते हैं। मिथिला का कर्नाट वंश संस्थापक कौन थे? नान्यदेव थे। पालवंशी रामपाल का समकालीन था, कौन था? पालवंशी रामपाल का समकालीन था, इसको ध्यान रखिएगा। उपाधि क्या थी? कर्नाट कुलभूषण। उपाधि कर्नाट कुलभूषण थी। राजधानी क्या थी? सिमरावगढ़। सिमरावगढ़ जो वर्तमान नेपाल में है, इसको ध्यान रखिएगा। प्रमुख शासन कौन है? नरसिंह देव। प्रमुख शासक कर्नाट वंश के नरसिंह देव थे, जो बख्तियार खिलजी को नजराना देते थे। ध्यान रखिएगा, नजराना मैंने पढ़ाया और इतिहास की एक इंपॉर्टेंट बात और आपको बता देना चाहता हूँ कि जैसे कि आपका सीटेट का पेपर बीस अगस्त को है ये है, तो उसके अंतर्गत इतिहास की मैराथन हमने अपलोड कर दी है, इसको आप देख लीजिएगा। इतिहास की मैराथन हमने ले ली है, पाँच घंटे क्लास है जिसमें पूरी एन कवर है। और ध्यान रखिएगा, एन ही से सारे प्रश्न बनते हैं पेपर टू में। अगर आप मेरी इतिहास की जो मैराथन है पाँच घंटे की और मैंने जो ज्योग्राफी की मैराथन एक दो दिन में ले लूँगा जो पाँच घंटे की बनेगी, उस दस घंटे की क्लास अगर देख लेंगे तो आपका पेपर टू अपने आप क्लियर हो जाएगा। क्योंकि सी डी पी की अगर आप पच्चीस से तीस परसेंट भी तैयारी है आपकी, हिंदी इंग्लिश की अगर पचास परसेंट मतलब लगभग आधी तैयारी है, इस दो वीडियो को देख लेंगे तो आपका आराम से एक सौ दस नंबर प्लस ही आएगा, इसको ध्यान रखिएगा। तो आप उसको देख लीजिएगा। चलिए अब वापस आते हैं, इसमें देखते हैं परीक्षा से दृष्टि से इंपॉर्टेंट बिंदु। पाल वंश का अंतिम शासक रामपाल था। कैवर्त विद्रोह के समय शासक कौन था? रामपाल था। कवि सोडल द्वारा उत्तरापथ स्वामी की उपाधि दी गई थी धर्मपाल को। धर्मपाल को जो उत्तरापथ स्वामी की उपाधि थी कवि सोडल ने दी थी। ओदंतपुरी महाविहार किस नदी के किनारे है? तो वह पंचानन नदी पे है, ध्यान रखिएगा।
अब देखते हैं बिहार में जन्मे जैन तीर्थंकर। दसवें तीर्थंकर शीतलनाथ बिहार में जन्मे थे। बारहवें तीर्थंकर वसुपूज्य जन्मे थे, जिनकी जन्मभूमि चंपापुरी थी, जो वर्तमान भागलपुर के निकट में है। उन्नीसवें तीर्थंकर मल्लीनाथ मिथिला में जन्मे थे। बीसवें तीर्थंकर सुब्रतनाथ राजगिरी में जन्मे थे और इक्कीसवें तीर्थंकर नमीनाथ भूमि मिथिला में जन्मे थे। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच जो तीर्थंकर थे वह बिहार में चंपे थे, जिसमें शीतलनाथ वसुपूज्य भागलपुर में, मल्लीनाथ मिथिला में, सुब्रतनाथ राजगिरी में और नमीनाथ मिथिला में। महावीर और बिहार देख लेते हैं। महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? वैशाली में, जो वर्तमान में बशाड़ मुजफ्फरपुर में है। कैवल प्राप्ति इन्होंने कहाँ प्राप्त की थी? कैवल अर्थात जो ज्ञान प्राप्ति कहाँ हुई थी? ऋजुपालिका नदी के तट पर जम्भिक ग्राम में, साल वृक्ष के नीचे। ऋजुपालिका नदी के तट पर जम्भिक ग्राम के नीचे, जम्भिक ग्राम में साल वृक्ष के नीचे प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? राजगिरी में बराकर नदी के तट पर। इसको ध्यान रखिएगा, प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? राजगिरी में बराकर नदी के तट पर विपुलांचल पहाड़ी में। और प्रथम वर्षावास इनका कहाँ था? अस्तिका ग्राम में। निर्वाण इन्होंने पावापुरी राजगिरी के समीप लिया था। निर्वाण अर्थात अपने देह त्याग जो किया था पावापुरी में किया था। परीक्षा दृष्टि से इंपॉर्टेंट देख लेते हैं। बिहार में निर्वाण प्राप्त करने वाले तीर्थंकरों की संख्या कितनी है? दो है। बिहार में जन्म कितने थे? पाँच। और बिहार में निर्माण कितने ने प्राप्त की? दो ने। महावीर ने पावापुरी में और वसुपूज्य चंपा में। सम्मेद शिखर झारखंड में, जो शिखर झारखंड है सम्मेद शिखर, वहाँ निर्वाण प्राप्त करने वाले तीर्थंकरों की संख्या कितनी है? बीस है। जैन संगीतियाँ देखते हैं। जैन संगीतियों में प्रथम संगीति देखते हैं जो तीन सौ दस ईस्वी में हुई थी। स्थान था पाटलिपुत्र, अध्यक्ष कौन थे? स्थूलभद्र थे। और परिणाम क्या हुआ कि श्वेतांबर और दिगंबर में विभाजन हुआ था। इसको ध्यान रखिएगा। प्रथम संगति तीन सौ दस ईस्वी में हुई थी, अध्यक्ष स्थूलभद्र थे, स्थान पाटलिपुत्र था तथा श्वेतांबर और दिगंबर में विभाजन हुआ था। श्वेतांबर कौन थे? जो सफ़ेद वस्त्र धारण करते थे। दिगंबर जो दिशाओं को ही अपना अंबर मानते थे। इसको ध्यान रखिएगा। द्वितीय संगति कब हुई थी? पाँच सौ बारह ईस्वी में वैशाली या वल, सॉरी वल्लभी या गुजरात में हुई थी। अध्यक्ष देवर्धि क्षमा श्रमण थे। परिणाम क्या हुआ? ग्रंथों का संकलन हुआ था। बौद्ध संगति देख लेते हैं। प्रथम संगति चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में। शासक कौन था? अजातशत्रु था। महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे। प्रमुख कार्य क्या हुआ? सुत्त पिटक और विनय पिटक का संकलन हुआ। स्थान कहाँ था? राजगृह, सप्तवर्णी गुफा में। द्वितीय बौद्ध संगति सौ साल बाद तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुई। स्थान वैशाली था। अध्यक्ष सूबा कामी थे। शासक कालाशोक था। प्रमुख कार्य क्या हुआ? अस्थामिक और महा अस्थाविर और महासंगीम में विभाजन हुआ था। तृतीय बौद्ध संगति देख लेते हैं। दो सौ सैंतालीस या दो सौ अड़तालीस ईस्वी पूर्व में हुई थी या दो सौ पचपन भी कहा जाता है कहीं कहीं। स्थान पाटलिपुत्र था। अध्यक्ष मोगलीपुत्र थे। अशोक शासक थे उस समय और अभिधम्म पिटक संकलन हुआ था। चतुर्थ देख लेते हैं जो पहली शताब्दी में हुई थी। शासक कनिष्क थे तथा कुंडलवन कश्मीर में हुई थी। प्रमुख कार्य क्या हुआ? हीनयान और महायान विभाजन हुआ। अध्यक्ष वसुमित्र थे तथा यही एकमात्र संगीति थी जिसके उपाध्यक्ष भी अशोक घोष थे। उपाध्यक्ष की नियुक्ति हुई थी।
बिहार स्थित बौद्ध महाविहार देख लेते हैं। कुम्रहार महाविहार पटना में है। तिलधक महाविहार नालंदा के समीप तिल्लास गांव में है। जगद्दल महाविहार कहाँ है? गंगा व तोये नदी के संगम पर जगद्दल गांव बांग्लादेश में। ध्यान रखिएगा, जगद्दल महाविहार कहाँ है? गंगा व तोये नदी के संगम पर जगद्दल गांव बांग्लादेश। संस्थापक पालवंशी संस्था, इसके संस्थापक कौन थे? पालवंशी रामपाल। लौरिया नंदनगढ़ महाविद्यालय स्थित वर्तमान बेतिया में पश्चिमी चंपारण जिला में है। यहाँ तक टकसाल के साक्ष्य मिले, इसको ध्यान रखिएगा। श्वेतपुर महाविहार जो है हाजीपुर के निकट चेचा ग्राम में है और विशाल स्तूप आनंद के मिले हैं, संभवतः माना गया है ऐसा। अगला बिंदु है कि बिहार स्थित प्राचीन विश्वविद्यालय। बिहार स्थित प्राचीन विश्वविद्यालय जिसमें नालंदा विश्वविद्यालय पहला है। संस्थापक कौन थे? कुमार गुप्त प्रथम, जो गुप्त वंश के शासक थे, इसको ध्यान रखिएगा। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कुमार गुप्त प्रथम थे। तीन पुस्तकालय थी, इसका एस सी में भी उल्लेख है, इसको ध्यान रखिएगा। एस सी में भी इसका उल्लेख है कि नालंदा में तीन पुस्तकालय थी, रत्न सागर नाम से, दूसरी रत्नोदधि थी, तीसरी रत्नरंजन थी। कुलपति जी थे हिंसांग, जब इसमें शिक्षण करते थे उस समय कुलपति शीलभद्र थे, इसको ध्यान रखिएगा कि जब हिंसांग शिक्षण करने आए थे नालंदा विश्वविद्यालय में उस समय कुलपति शीलभद्र थे। इत सिंह के समय राहुल मित्र थे। शीलभद्र से पूर्व कौन थे? धर्मपाल थे। और अंतिम कुलपति राहुल शीलभद्र थे, इसको ध्यान रखिएगा। शीलभद्र जो थे हिंसाम के समय थे, उनके पूर्व धर्मपाल थे। इत सिंह जब आया था उस समय राहुल मित्र थे और लास्ट जो थे राहुल शीलभद्र थे। उदंतपुरी विश्वविद्यालय मैंने आपको बताया पाल वंश के संस्थापक गोपाल ने इनकी स्थापना की थी। वर्तमान बिहार शरीफ में है। तंत्र विद्या का ये केंद्र माना जाता है। विक्रमशिला विश्वविद्यालय देख लेते हैं, संस्थापक धर्मपाल थे, उपाधि विक्रमशील थी। कोशी व गंगा के संगम तट पर स्थित है ये। वज्रयान संप्रदाय का महाकेंद्र हो तो गया था, इसको ध्यान रखिएगा। प्रमुख विद्वान दिए हैं दीपांकर सिद्धांत, इससे इंपॉर्टेंट नहीं। अब देखते हैं मध्यकालीन बिहार। मध्यकालीन बिहार जो है उसको बारे में देखते हैं। बख्तियार खिलजी का आक्रमण हुआ है, यह किस स्रोत से पता चलता है? तबकात ए नसीरी। तबकात ए नासिरी किसकी रचना है? इसको ध्यान रखिएगा, ये अमीर खुसरो की रचना है, इसको ध्यान रखिएगा, ये अमीर खुसरो की रचना है, इससे पता चलता है। और बारहवीं शताब्दी के अंत में ये आक्रमण किया गया था। नालंदा, विक्रमशिला और उदंतपुरी विश्वविद्यालय को नष्ट किया गया। मृत्यु जो हुई थी अली मर्दान नामक बख्तियार खिलजी की मृत्यु अली मर्दान नामक सैनिक अधिकारी द्वारा हत्या करके हुई थी। समकालीन बिहारी शासक कौन थे? देख लेते हैं बख्तियार खिलजी का आक्रमण के समय बिहारी शासक कौन थे? मगध का शासक गोविंद पाल था। मुंगेर के इंद्रधुम्न थे। उत्तर बिहार के कर्नाटक वंशी नरसिंह देव थे, जिन्होंने नजराना पेश किया था, इसको ध्यान रखिएगा। मध्यकालीन मध्यकाल में बिहार में चेरो राजवंश का उदय हुआ। पाल वंश के पतन के बाद चेरो राज्यों के चार भाग थे, बिहिया, तिरावन या भोजपुर, चैनपुर या देवमारकंड। भोजपुर वही क्षेत्र है जहां आज भोजपुरी बोली जाती है, ध्यान रखिएगा। महानतम शासक कौन था? मेदिनी राय, जो पलामू नाम से जाना जाता है, सॉरी पलामू क्षेत्र का था। क्षेत्र कौन से है? शाहबाद, पलामू, चंपारण, सारण, मुजफ्फरपुर।
नुहानी राजवंश देख लेते हैं। संस्थापक दरिया खान नुहानी थे, जो सिकंदर लोदी के प्रशासक थे। प्रथम स्वतंत्र शासक बहार खान नुहानी था, शेरशाह सूरी द्वारा अंत हुआ। नुहानी राजवंश जो है यह इंपॉर्टेंट है, यह प्रश्न बनता है कि इसके संस्थापक कौन थे, तो दरिया खान नुहानी थे जो सिकंदर लोदी के प्रशासक थे तथा अंत इसका किसने किया, शेरशाह सूरी ने। सल्तनत कालीन बिहार देख ले, बिहार देख लेते हैं। इसमें पहला शासक जो इल्तुतमिश था उसने बारह सौ पचासवीं ईस्वी में, बारह सौ पच्चीस ईस्वी में बिहार पर आक्रमण किया। प्रथम सूबेदार इसने मलिक अलाउद्दीन जानी को नियुक्त किया। बिहार शरीफ बाढ़ एवं लखनौती पर अधिकार कर लिया बारह सौ पच्चीस में। इसके पुत्र नसीरुद्दीन महमूद द्वारा लखनौती में हिशमुद्दीन पर विजय प्राप्त की, इसको ध्यान रखिएगा। बलबन देख लेते हैं। बलबन ने तुगरिल खां के विद्रोह दबाने हेतु बिहार आया था। उस समय बिहार जो था वो, सॉरी, उस समय बिहार बंगाल का ही, बंगाल में ही सम्मिलित था। तुगरिल खां जो था वह बंगाल का शासक था। तो बलबन ने तुगरिल खां के विद्रोह को दबाने हेतु बिहार स्वयं आया था और लौह रक्त नीति के पालन किया। ध्यान रखिएगा, बलबन ने लौह एवं रक्त नीति की पालन किया था। बिहार एवं बंगाल का पृथक्करण इस यह करने की कोशिश की थी। खिलजी वंश के बारे में देख लेते हैं। खिलजी वंश के समय बिहार बंगाल के शासक रुकनुद्दीन कैकाउस का आधिपत्य था उस समय। दरभंगा के राजा जो थे दरभंगा नरेश शक्र ने शक्र सिंह द्वारा अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति शेख मोहम्मद इस्माइल पर विजय प्राप्त की। तुगलक वंश के समय गयासुद्दीन तुगलक ने तिरहुत में टकसाल की स्थापना की। यह इंपॉर्टेंट बिंदु है कि तुगलक वंश में गयासुद्दीन तुगलक ने तिरहुत में टकसाल की स्थापना की तथा फिरोज शाह तुगलक ने, इसको भी ध्यान रखिएगा, फिरोज शाह तुगलक ने दरभंगा में जामा मस्जिद का निर्माण किया और तिरहुत में वैरनार वंश की स्थापना की। मुगल कालीन बिहार देख लेते हैं। मुगल कालीन बिहार प्रथम मुगल सूबेदार कौन था? खाने खानम मुनीम था। अकबर ने हाजीपुर दुर्ग विजय पंद्रह चौहत्तर में किया, मिथिला विजय पंद्रह पचहत्तर में किया तथा पंद्रह अस्सी में यह घोषित कर दिया कि बिहार का बिहार जो है वह मुगल का ही सूबा है। इसको ध्यान रखिए, मुगल पर अधिकार हो गया है बिहार का, मुगल पर मतलब मुगल बिहार पर अधिकार कर चुके हैं। जहांगीर जो था शाहजादा खुर्रम को विद्रोह बिहार से ही हुआ था। फर्रुख सियार अजीमाबाद पटना में राज्याभिषेक हुआ। यह बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु है। इसमें क्या इंपॉर्टेंट है कि पंद्रह सौ अस्सी में बिहार को मुगल सूबा घोषित कर दिया गया। तो दूसरा प्रश्न ये बनता है कि किस मुगल कालीन शासक का जो राज्याभिषेक था वह पटना या अर्थात बिहार में हुआ था, तो वह फर्रुख सियार था, जिसको घृणित कायर नाम से भी जाना जाता है। इसको ध्यान रखिएगा। बिहार के प्रमुख मुगल सूबेदार देख लेते हैं, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बिहार के मध्यकालीन अभिलेख, बुद्धसेन का बोधगया अभिलेख है, बिहार शरीफ अभिलेख है, संग्राम गुप्त का पंचोभ ताम्रपत्र है, फिराज फिरोज तुगलक का राजगीर जैन अभिलेख है, यह इंपॉर्टेंट है। शेरशाह का भभुआ अभिलेख बहुत इंपॉर्टेंट है, बल्लाल सेन का सनोखर अभिलेख और मोहम्मद बिन तुगलक का बेनीबन अभिलेख, ये तीन इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा कि बुद्ध सेन का बोधगया अभिलेख था, बिहार शरीफ का अभिलेख, संग्राम गुप्त का ताम्रपत्र, पंचोभ, फिरोज शाह तुगलक का राजगीर जैन अभिलेख, शेरशाह का भभुआ अभिलेख और मोहम्मद बिन तुगलक का बेनीबन अभिलेख।
यूरोपियों का बिहार आगमन देख लेते हैं। पुर्तगाली जो आए थे, सर्वप्रथम आगमन हुआ था। व्यापारिक केंद्र इन्होंने हुगली अर्थात बंगाल, जो उस समय बिहार से ही जुड़ा था, व्यापारिक केंद्र इन्होंने अपना बनाया और सोरा का व्यापार करते थे। किसका व्यापार करते थे? पुर्तगाली सोरा का। डच जो आए उसने अपनी प्रथम फैक्ट्री कहाँ बनाई? पटना में सोलह सौ बत्तीस में। डच जो थे प्रथम फैक्ट्री पटना में सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में बनाई। सूती वस्त्र, अफीम और नील का निर्यात करते थे। ध्यान रखिएगा, सूती वस्त्र, अफीम और नील का निर्यात करते थे। प्रथम फैक्ट्री जो है पटना में 1620 ईस्वी में बनाई प्रथम फैक्ट्री अंग्रेजों ने, इसको ध्यान रखिएगा। इसके बाद अंग्रेज आए, प्रथम फैक्ट्री पटना में 1620 ईस्वी में बनाई। अंग्रेजी यात्री जॉन मार्शल और पीटर मुंडी उस समय आया था। प्रथम अंग्रेज मजिस्ट्रेट चार्ल्स फ्रांसिस ग्रांट जो था वह अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में आया। पटना में गोलघर का निर्माण अंग्रेजों ने किया था सत्रह सौ छियासी ईस्वी में। यह बहुत इंपॉर्टेंट बिंदु है कि पटना फैक्ट्री सोलह सौ बीस ईस्वी में बनाई थी और पटना के गोलघर का निर्माण सत्रह सौ छियासी ईस्वी में हुआ था, ध्यान रखिएगा। चलिए फिर आज के सेशन में इतना ही, हम इसका नेक्स्ट पार्ट कल करेंगे। तब तक हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट बिंदु है कि अगर आप किसी भी क्लास की Pdf प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे Telegram चैनल का लिंक जो है वह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप उस लिंक से जुड़ जाइए ताकि सारी क्लासेस की Pdf आपको मिल सके। चलिए फिर यहीं पे हम विराम लेते हैं। अब इसके नेक्स्ट पार्ट हम कल लेंगे और तीन चार दिन में मतलब इसको ख़त्म कर देंगे। तब तक आप आराम से पढ़ते रहिए और आपकी तैयारी अच्छे से ही होती रहेगी। धन्यवाद।